बस केजरीवाल की लीड बढ़ती जा रही है
बस नजर, लेकिन नजर तो सच बताएं टिकी हुई है पटपड़गंज सीट पे, वहीं से अपडेट पे कहीं ना कहीं इस वक्त नजर होनी चाहिए।
मनीष सिसोदिया पर। बिल्कुल बिल्कुल। और चुनाव आयोग के आंकड़ों में आम आदमी पार्टी सत्तावन सीटों पर और भारतीय जनता पार्टी तेरह सीटों पर आगे चल रही है। और जो एग्जिट पोल थे लगभग एग्जैक्ट पोल में तब्दील होते हुए और केजरीवाल आराम से जीतते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन उनके नायब मनीष सिसोदिया को संघर्ष करना पड़ा। गोपाल राय एक और आम आदमी पार्टी के नेता, वो भी नौ हज़ार की लीड ले चुके हैं। केजरीवाल आठ हज़ार दो सौ सतहत्तर वोटों की लीड ले चुके हैं, लेकिन दिक्कत मनीष सिसोदिया के लिए आ रही है। और राजेंद्र नगर से आपके राघव चड्ढा वो भी अच्छे वोटों से आगे चल रहे हैं, लेकिन मनीष सिसोदिया पांचवें राउंड तक आम आदमी पार्टी की ये जो जीत, सुनिश्चित जीत अब कह सकते हैं, जिस तरह बढ़ रही है, उसका जायका किरकिरा करते हुए।
पांचवें राउंड में पीछे चल, हम्म
चलिए अब ये इसी पर थोड़ा आगे बढ़ते हैं और नतीजों के बाद ही हम उत्तर प्रदेश के बड़े शहर कानपुर, जिस तरीके से वहां सीए के खिलाफ प्रदर्शन जारी है, सड़कों पर हजारों महिलाएं बैठी हुई हैं और जो नतीजे आए हुए हैं इन सबके बीच में क्या कोई संबंध है और नतीजों का क्या विश्लेषण है, इसके लिए सीधे हम लखनऊ और मनीष सिसोदिया दो हज़ार एक सौ बयासी वोटों से पीछे हो गए।
पीछे चल रहे हैं, बड़ी अपडेट है ये।
बड़ी खबर, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री दो हज़ार एक सौ बयासी वोटों से पीछे चल रहे हैं। जिस शिक्षा के नाम पर अरविंद केजरीवाल चुनाव लड़ रहे थे, जो शिक्षा का चेहरा थे, वो मनीष सिसोदिया जीत के लिए हांफते हुए, संघर्ष करते हुए और लगातार उनका अंतर बढ़ता जा रहा है। ये खास बात है। दो हज़ार एक सौ बयासी वोटों से पीछे आम आदमी पार्टी में नंबर टू अगर कहा जाए तो कतई कोई गलती नहीं होगी, क्योंकि योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण, कुमार विश्वास जैसे नेताओं के निकलने के बाद मनीष सिसोदिया दो हज़ार एक सौ बयासी वोटों से जो पीछे चल रहे हैं, पटपड़गंज से डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया पीछे। तो चूंकि दिल्ली के वो डिप्टी सीएम है और शिक्षा मंत्री भी हैं, उत्तर प्रदेश से हमारे बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सीधे मैं उनकी तरफ रुख करना चाहूंगा। सतीश जी, स्वागत है आपका ABP Ganga पर। और चुनाव तो दिल्ली के हैं,
जी नमस्कार राजकिशोर जी।
छोटे राज्यों का, छोटे राज्य का चुनाव है, लेकिन इसका धमाका थोड़ा बड़ा होता है, दूर तक आवाज जाती है।
हम्म
इसीलिए इस छोटे से राज्य में भारतीय जनता पार्टी ने अच्छी खासी ताकत लगाई और उत्तर प्रदेश से आप स्वयं आपने इतनी ज्यादा सभाएं की, तो आप तो शिक्षा मंत्री हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल तो जीत रहे हैं, लेकिन यहाँ के शिक्षा मंत्री हारे जा रहे हैं। इन नतीजों का विश्लेषण कैसे करेंगे? उसके बाद मैं आपसे कानपुर पर भी सवाल लूंगा।
राजकिशोर जी, पार्टी की ओर से चुनाव प्रचार करने के लिए मैं दिल्ली जब गया तो मेरी सबसे ज़्यादा इच्छा थी उन स्कूलों को देखने की, उनके बारे में जानने की और जनता की प्रतिक्रिया लेने की, जिन स्कूलों, वर्ल्ड क्लास स्कूलों का दावा मनीष सिसोदिया जी कर रहे थे और उसी नाम पर चुनाव लड़ रहे थे।
जी।
तो मैं भी, मैं तो बड़े सकारात्मक मन से गया था कि देखूंगा और उसमें जो कुछ अच्छा होगा उसको अपने यहाँ भी करने की कोशिश करूंगा।
जी।
लेकिन मैं वहाँ पहुँचा तो मुझे लगा कि इसके नाम पर एक बड़ा छलावा दिल्ली में मनीष सिसोदिया ने किया था, क्योंकि मनीष सिसोदिया का चेहरा बड़ा सौ में बड़ा गंभीर चेहरा है और इतिहास में जब भी ऐसे लोग झूठ बोलते हैं तो उस झूठ को भी बड़े आसानी से जनता सच मान लेती है।
जी।
एक एक स्कूल के बारे में मुझे जानकारी मिली कि एक स्कूल में एक छोटा सा स्विमिंग पूल बना दिया गया और दुनिया भर को ऐसा बताया गया जैसे दिल्ली के हर स्कूल में स्विमिंग पूल है।
जी।
बीस कॉलेज, 20 नए कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए बनाने का वादा अरविंद केजरीवाल की सरकार ने किया था पिछली बार नौजवानों के सामने, एक कॉलेज नहीं बना, not a single.
जी।
मैं तत्, मैं पूरी प्रामाणिकता के आधार पर कह रहा हूँ, एक भी नया कॉलेज नहीं बना।
जी।
और 500 नए स्कूल बनाने का वादा किया था, बस इतना ही हुआ कि कुछ स्कूलों के कई पालियां बढ़ा दी गई, एक पाली के स्कूल तीन पाली में चलने लगे, जो स्कूल छः घंटे का होना चाहिए था वो दो घंटे तीन घंटे का हो गया।
जी सतीश जी।
तो दिल्ली की जनता ने ये गलत बयानी बर्दाश्त नहीं की और मुझे लगता है कि मनीष सिसोदिया जी को उसी का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है।
पर सतीश जी, पर सतीश जी, मनीष सिसोदिया हार गए तो कोई बात नहीं, ऐसे तो आपके अरुण जेटली भी हार गए थे 2014 का जब लहर थी मोदी की उस समय हार गए थे, तो मनीष सिसोदिया की हार निश्चित तौर पे आम आदमी पार्टी के लिए आघात होगी, लेकिन जो विजय है आम आदमी पार्टी की उसमें मुद्दा तो यही था। तो कई बार क्षेत्रीय समीकरण हावी हो जाते हैं, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी की हार है इतनी मेहनत के बाद भी, कैसे कैसे इसको परिभाषित करेंगे आप, इसका इसका क्या तर्क है?
नहीं, दोनों में नहीं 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 राजकिशोर जी, राजकिशोर जी, अरुण जेटली जी की हार और मनीष सिसोदिया जी की हार में अंतर है।
जी।
अरुण जेटली जी के आ, किसी काम के आधार पर उस समय, क्योंकि अभी bjp की सरकार आई नहीं थी, आ, कोई चुनाव नहीं लड़ रही थी मोदी, उस समय तो मोदी जी भी सरकार नहीं थी। मनीष सिसोदिया केजरीवाल जी के दिल्ली सरकार का एक बड़ा चेहरा थे, कई बार तो लोग उनको मुख्यमंत्री के रूप में देखते थे और स्वयं मनीष सिसोदिया ही कहते थे कि इसी मुद्दे पर इस बार दिल्ली का चुनाव लड़ेंगे।
जी।
इस नाते मनीष सिसोदिया के हार महत्वपूर्ण है। रही बात bjp की, bjp निश्चित रूप से जनता के जनादेश का हम हमेशा स्वागत करते हैं, निश्चित रूप से bjp चुनाव नहीं जीती है, लेकिन bjp जिस स्थिति में वहाँ थी, आप स्वयं, आप तो गहरे विश्लेषक हैं इन चीज़ों के।
जी। जी।
मैं 15 जनवरी को जब दिल्ली में था, एक वीजा संबंधी काम के लिए गया हुआ था, तो लोग कहते थे पूरा मामला एक तरफा है, कोई लड़ाई नहीं है।
जी। जी।
आम आदमी पार्टी के लोग कहते थे इस बार तो हम 70 सीटें जीतेंगे।
हम्म।
उन परिस्थितियों से हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने जो अभियान चलाया, सच सामने लाने का, जो एक कार्यकर्ता की तरह मेहनत किया, उनके नेतृत्व में हम सब लोग वहाँ लगे रहे, उसका परिणाम है कि कई गुना परिणाम bjp का अच्छा आया है।
जी। सतीश जी, सती, सतीश जी,
और अरविंद केजरीवाल जी गुमराह कर ले गए फ्री बिजली और फ्री पानी के नाम पर, उसके नाते सरकार बन गई है, लेकिन ये खतरे की घंटी केजरीवाल जी के लिए है।
सतीश जी, ठीक है सतीश जी, खतरे की घंटी है, लेकिन 21-22 सालों से भारतीय जनता पार्टी लगातार सत्ता में नहीं आ पा रही। तब जब दिल्ली में शीर्ष सत्ता पर सात सीटें जीतकर और केंद्रीय सत्ता जिसको कहा जाता है वहां पर आप काबिज हैं, नीचे की सत्ता एमसीडी है वहां पर आप काबिज हैं, लेकिन जो विधानसभा का चुनाव होता है वहां पर आप परास्त हो जाते हैं। और मैं कानपुर जाऊं उससे पहले आप चाहूंगा कि मेरे सहयोगी स्क्रीन पे आम आदमी पार्टी की ये देखें जरा, राष्ट्र निर्माण के लिए आम आदमी पार्टी से जुटे, जुड़ने के लिए मिस्ड कॉल दें। तो जो भारतीय जनता पार्टी की रणनीति रही है, जो कार्यप्रणाली रही है, उसी का यहां पर अनुसरण करते हुए कम से कम कार्यकर्ताओं को जोड़ने के लिए दिखाई पड़ रही है आम आदमी पार्टी। तो कुल मिला के राष्ट्रीय फलक पर इस बार चुनौती केजरीवाल से आपको तगड़ी मिलने वाली है। कांग्रेस से लड़ाई नहीं होगी, केजरीवाल से लड़ाई होगी। चूंकि राहुल से लड़ाई में तो मोदी भारी पड़ गए, केजरीवाल अब आपके सामने आएंगे तो क्या होगा सतीश जी?
नहीं, राजकिशोर जी, राजकिशोर जी देखिए, केजरीवाल जी मोदी जी के राष्ट्र निर्माण के अभियान में जुड़ गए हैं। आप ध्यान दीजिए कितना मोदी जी के बारे में अपशब्द बोलते थे लोग, लेकिन इस चुनाव में जनता का मूड देखते हुए केजरीवाल जी ने साहस नहीं किया मोदी जी पर कोई टिप्पणी करने का।
जी जी
केजरीवाल जी हनुमान चालीसा पढ़ने लगे। केजरीवाल जी ने कहा कि मेरे पिताजी तो जनसंघी थे, क्योंकि केजरीवाल जी को पता था कि मोदी जी जिस तरह से सत्तर साल की चुनौतियों को समाप्त कर रहे हैं, चाहे वो तीन सौ सत्तर का मामला हो, चाहे श्री राम जन्मभूमि का मामला हो, चाहे तीन तलाक का मामला हो, चाहे पैंतीस ए का मामला हो, वो जान रहे थे कि मोदी जी के खिलाफ चल करके चुनाव जीतना मुश्किल है।
जी जी।
अब वहाँ एक फ्री बिजली, फ्री पानी, हर बार केजरीवाल जी एक नए वर्ग को धोखा देते हैं।
जी।
पहले चुनाव में उन्होंने मध्यम वर्ग को धोखा दिया था कि हम इस देश में एक वैकल्पिक राजनीति खड़ा करेंगे, और जब वो मध्यम वर्ग का सपना टूटा, America, Japan, Germany, England, Chennai आदि जगहों से लोग चुनाव प्रचार करने नहीं आए, तो इस बार वहां के गरीब लोगों को उन्होंने गुमराह किया कि आपको सारी व्यवस्था फ्री कर देंगे।
जी। जी। सतीश जी,
अगली बार उनका भी मोह भंग हो जाएगा केजरीवाल जी से, तब वो नए वर्ग को गुमराह करने के बारे में सोचेंगे।
सती, सतीश जी, सतीश जी, आपने सत्तर साल के तमाम मुद्दे आपने गिनाए, लेकिन एक मुद्दा आपने नहीं गिनाया जिसको लेकर कानपुर में शाहीन बाग बना हुआ है, सीएए, जिसको लेकर सबसे ज्यादा आपकी पार्टी मुखर और प्रखर रही है इन चुनावों के दौरान। ये दिल्ली के नतीजे आने शुरू होते हैं, रुझान आते हैं, कानपुर में एक नई परिस्थिति पैदा हो जाती है और ज्यादा एग्रेसिव तरीके से आप देख सकते हैं स्क्रीन पे महिलाएं कैसे वहां पर जुटी हुई हैं, शाहीन बाग जैसी तस्वीरें लग रही हैं, लेकिन ये तस्वीर कानपुर की है। इस स्थिति से आप कैसे निपटेंगे? क्योंकि योगी आदित्यनाथ जी जब यहाँ आते हैं दिल्ली में तो वो कहते हैं कि शाहीन बाग में किस तरीके से बिरयानी खिलाई जाती, तो इनको क्या खिलाया जा रहा है उत्तर प्रदेश में, कौन खिला रहा है?
जी जी हाँ जी,
जो यहाँ पर आ गए उनको क्यों नहीं हटाया जा पा रहा है? ये तो आपके लिए बड़ी मुसीबत होगी।
देखिए, मैंने जी जी, मैंने उसका चर्चा जिक्र इसलिए नहीं किया था कि आपने कहा था अभी कानपुर पर बात करेंगे।
जी।
यही बात मैं तो जहां भी दिल्ली में जा रहा था राजकिशोर जी, कोई हम लोग कोई सांप्रदायिक राजनीति नहीं करते कभी, लेकिन मैं ये कह रहा था कि देखिए इस तरह की गतिविधियों को बढ़ावा देने वालों को अगर आप मुंहतोड़ जवाब नहीं देंगे तो इस देश में जो एक प्रोपोगंडा गैंग है, जो इस देश में राष्ट्र विरोधी बात करने वाले लोगों को प्रश्रय देता है प्रगतिशीलता के नाम पर, जो इस देश के संविधान की आड़ लेकर तिरंगा झंडा हाथ में लेकर इस देश के संविधान की व्यवस्थाओं की धज्जी उड़ाता है।
जी। जी।
संविधान ने सरकार को जो अधिकार दिए हैं उस अधिकार के तहत दोनों सदनों से पास होकर के जो कानून बना और पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से आए हुए हमारे पीड़ित प्रताड़ित भाइयों की मदद करने के लिए जो कानून बना, उस कानून का विरोध संविधान और तिरंगे की आड़ में गैर कानूनी ढंग से हिंसक तरीके से जनता को कष्ट देकर करना, ये तो पता था कि दिल्ली में अगर केजरीवाल जी की सरकार आई तो कुछ जगहों पर यह होगा, क्योंकि केजरीवाल जी और उनकी पूरी टीम इस तरह के लोगों की समर्थक टीम मानी जाती है।
जी। जी सतीश जी। तो अब करेंगे क्या सतीश जी?
लेकिन आप चिंता ना करें, ये उत्तर प्रदेश है, योगी सरकार ऐसे आंदोलनों से निपटना जानती है और बहुत जल्दी ही परिस्थितियां नियंत्रण में हो जाएंगी। योगी जी बखूबी ऐसे लोगों से कैसे निपटा जाता है वो और उनकी सरकार ठीक से जानते हैं।
पर सतीश जी, प्रशासन तो यहाँ पर पंगु बना दिखाई पड़ रहा है। वो कह रहा है कि हम बात कर रहे हैं, वो कह रहा है कुछ शरारती तत्व, कुछ लोग इनको भड़का रहे हैं, कुछ कर रहे हैं। तो ये कहीं ऐसा तो नहीं कि एक राजनीतिक मसला है जो हमारे यहाँ पर पैनलिस्ट एक बैठे हुए हैं, उसको आप प्रशासनिक तरीके से हल करने की कोशिश कर रहे हैं, इस वजह से आपको असफलता मिल रही है। तो आपको लगता है कि जिस तरीके से पार्क से बैठ के लोग पार्क से उठ के सड़कों पे आ गए, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आ गए, उसके बाद कैसे निपटेंगे आप? क्योंकि अब तो चुनाव खत्म हो गया, चुनाव का माहौल भी नहीं, उसके बाद ये परिस्थितियां आ रही हैं, तो कैसे?
नहीं देखिए, लोकतांत्रिक ये देखिए देखिए सरकार तमाम सारे लोकतांत्रिक तरीके अपनाती है इस तरह के।
जी।
देखिए, हम कभी धरना प्रदर्शन आंदोलन का विरोध नहीं करते, हम लोग भी कई बार राष्ट्रहित के मुद्दों पर ऐसा करते रहे हैं।
जी। जी।
लेकिन पहली बात तो कि इन धरने प्रदर्शन आंदोलन में राष्ट्र की मुख्य धारा के खिलाफ न कोई काम किया जाना चाहिए, न बात की जानी चाहिए।
जी।
संविधान और संसद और लोकतंत्र की मर्यादाओं का हनन नहीं होना चाहिए। हम प्रयास कर रहे हैं शांतिपूर्ण तरीके से लोग अपना प्रदर्शन करेंगे तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर सार्वजनिक व्यवस्था में कोई हस्तक्षेप करेंगे, कानून व्यवस्था अपने हाथ में लेंगे, तो सरकार को जो करना चाहिए और जिस बात के लिए योगी सरकार जानी जाती है अपने कठोर निर्णय के लिए, कड़े प्रशासन के लिए, वो भी उसका भी उपयोग किया जाएगा, क्योंकि हम जनता को कष्ट नहीं दे सकते और कष्ट देने वाले लोगों की अराजकता को बर्दाश्त भी नहीं कर सकते।
जी।